हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम बात करेंगे बोरोसिल रिन्यूएबल के बारे में। इस कंपनी के अंदर एक ऐसी शानदार ब्रेकिंग न्यूज़ आ चुकी है जिससे कंपनी के शेयर होल्डर की पूरी लाइफ चेंज होने वाली है। एंड दोस्तों, सोलर ग्लास के मैन्युफैक्चरिंग में ये कंपनी पूरे इंडिया में नंबर वन है, यानी कि ओनली ओन कंपनी कहेंगे तो भी चल जाएगा। इसको इंडिया में सोलर ग्लास मैन्युफैक्चरिंग करने में कॉम्पिटिटर ही नहीं है। मीन्स फ़ायदा इसके फेवर में ही है। जो भी यहाँ पर इंडिया के सोलर एनर्जी जनरेट करने वाले कंपनीज हैं, टाटा पावर, रिलायंस, आप सभी को पता है रिन्यूएबल सेक्टर में पाँच हज़ार करोड़ लगाकर वो आ गए हैं। अदानी पावर है, अदानी ग्रीन है, जेएसडब्ल्यू है, बहुत से ऐसे एनर्जी स्टॉक और एनर्जी जनरेट करने वाले कंपनीज हैं। और प्राइवेट प्लेयर आल्सो यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है, जो पर्सनली खुद के लिए भी जो डिपेंडेंसी कम करना चाहते हैं इलेक्ट्रिसिटी की, इसलिए वो भी सोलर का यूज़ कर रहे हैं। आप इतने सारे ऑफिसेज देख सकते हैं, बहुत से कारपोरेट एरिया, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री के जो भी यूनिट्स है वहाँ पर भी सोलर के ही एनर्जी का यूज़ कर रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं कि जो बेनिफिट है वो कितना ज़्यादा फेवर में है बोरोसिल रिन्यूएबल के। और इस स्टॉक के अंदर हमें जैसे ही न्यूज़ का अनाउंसमेंट होते हुए नज़र आया, सडनली स्टॉक ने यहाँ पर छः परसेंट की तेज़ी दिखा दी। तो ऐसा कमाल क्यों हुआ है, तो उसके पीछे बड़े अनाउंसमेंट है और वही हम यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग करेंगे। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं पूरे डिटेल्स। वीडियो अच्छा लगे, मेरे एफर्ट पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब करना, कमेंट बताना कोई क्वेश्चन या क्वेरीज आपके stock market से रिलेटेड हो या कंपनी के बारे में आप कोई डिटेल चाहते हैं, यानी कि कोई भी स्टॉक यहाँ पर आपको पोर्टफोलियो में ऐड करना हो या आप उसके डिटेल चाहते हो तो उसके ऊपर आपको वीडियो अवेलेबल करा दिया जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो सोलार के बारे में अनाउंसमेंट आज की गई है गवर्नमेंट तरफ से, तो उसका बेनिफिट किन कंपनियों को मिलने वाला है। Reliance Industry, Tata Power among the cost to get rupees fourteen thousand crore rupees solar module incentive under the PLI scheme. आप सभी को पता है कि प्रोडक्ट लिंक इंसेंटिव नाम की जो यहाँ पर इन्होंने स्कीम चालू की है, जितना ज़्यादा आपका प्रोडक्शन रहेगा उतना ही आपको उसके ऊपर इंसेंटिव मिलने वाला है। एंड आप सभी को ये पता है कि देखिए कोई भी बिजनेस रहने दो, अपने लिए तो काम करेगा, साथ ही यहाँ पर गवर्नमेंट के जो यहाँ पर स्कीम के अंडर करोड़ों का बेनिफिट मिलने वाला है उसलिए भी वो काम करेंगे। तो दोनों तरफ से फ़ायदा है। और सोलार के अंदर जो कैपेसिटी वो बढ़ाने के लिए ही यूनियन गवर्नमेंट ने आज अलोकेट किया है कि thirty nine thousand six hundred megawatt of domestic solar PV module manufacturing capacity to eleven companies with an outlay of fourteen thousand seven crore under the PLI scheme started as press release to press release on Thursday.
आप देखिए दोस्तों, आप बोलेंगे सर कि रिन्यूएबल सेक्टर में तो बहुत से अलग अलग कंपनीज है, उनको तो फ़ायदा बहुत मिलेगा जो यहाँ पर सोलार का यूज़ कर कर एनर्जी जनरेट करते हैं, बट बोरोसिल रिन्यूएबल क्या मिलेगा? तो देखिए, जो भी मैं कंपनियों के बारे में बात कर रहा हूँ, इंडिया में रहने दो या अदर भी जो यहाँ पर कंट्रीज़ के, वो क्या करेंगे, सोलार के ग्लास तो मैन्युफैक्चरिंग यहाँ पर कोई करने वाले नहीं, खास कर कर जो अवेलेबल है सिर्फ इंडिया में बोरोसिल रिन्यूएबल एंड अदर जो कंट्रीज़ है वहाँ से मंगा सकते हैं दूसरे यहाँ पर सोलार का यूज़ कर कर एनर्जी जनरेट करने वाले कंपनीज। तो फ़ायदा यहाँ पर देखिए इस कंपनी को ज़रूर है, क्योंकि एनर्जी जनरेट करने के लिए सोलार प्लेट लगाना पड़ते हैं और सोलार प्लेट बनाने वाली कंपनी इंडिया में कौन है, तो बोरोसिल रिन्यूएबल। बाकी तो आपको फिर अदर मार्केट से मंगाना पड़ेगा, फिर उसकी कॉस्ट वगैरह। इसलिए बहुत से डोमेस्टिक जो भी यहाँ पर प्लेयर है वो खास कर कर इंडिया के ही कंपनी पर नज़र रखेंगे। एंड आप यहाँ पर ये भी याद रखना दोस्तों कि आत्मनिर्भर भारत के लिए ही ये बड़े-बड़े यहाँ पर डिसीजन लिए जा रहे हैं गवर्नमेंट तरफ से। आप सभी को यहाँ पर ये पता होना चाहिए कि बड़े प्लान ये 2024-25 तक भी यहाँ पर ये लेकर चल रहे हैं। हज़ारों करोड़ों का यहाँ पर अनाउंसमेंट ऐसे ही नहीं हो रहा है गवर्नमेंट तरफ से। सिर्फ और सिर्फ दोस्तों आत्मनिर्भर भारत को यहाँ पर मजबूत यहाँ पर बनाने के लिए ही रिन्यूएबल सेक्टर को ज़्यादा वेटेज दे रहे हैं। गवर्नमेंट बूस्ट इसलिए तो कर रही है ना, स्कीम वगैरह देकर। और भी यहाँ पर आप सभी को पता है कि विजन है पूरी तरीके से। यहाँ पर R K Singh union minister of power जो है उन्होंने बताया है आत्मनिर्भर भारत के अंदर हम बड़े से बड़े बेनिफिट देने के लिए सप्लाई चेन के बारे में रहने दो, इंपोर्ट से रिलेटेड रहने दो, एक्सपोर्ट से रिलेटेड रहने दो, जो भी चीज़ें हैं रिन्यूएबल सेक्टर से जुड़े हुए आपको उसके अंदर सब कुछ मिलेगा। इसलिए आप यहाँ पर बोरोसिल रिन्यूएबल के ऊपर थोड़ा नज़र रखिए। एंड आप यहाँ पर ये भी देख सकते हैं इसके अंदर जो तेज़ी आई है उसके बारे में मैं आपको डिटेल बता देता हूँ, ये देख लेना। स्टॉक के अंदर टॉप टू बॉटम यानी कि ये शेयर कहाँ पर चल रहा था, पूरी तरीके से चार सौ सात आठ रुपये के करीब चल रहा था और गिरावट से स्टॉक आ गया कहाँ पर 380 पर। तो इसके अंदर आज एक दिन में आप देख सकते हैं दोस्तों कमाल का डिटेल्स है यहाँ पर आपके लिए और ये न्यूज़ का असर भी आप समझ सकते हैं। स्टॉक के अंदर साढ़े पाँच परसेंट का करेक्शन और इस करेक्शन के बाद में साढ़े छः परसेंट की इम्प्रूवमेंट भी, ये देखिए चौबीस रुपये पर शेयर से बोरोसिल रिन्यूएबल स्टॉक के अंदर हमें तेज़ी भी देखने को मिली। तो ऐसे यहाँ पर ज़बरदस्त इंप्रूवमेंट के पीछे रीज़न है गवर्नमेंट का ये पीएलआई स्कीम के अंडर इतना बड़ा सपोर्ट और इनके बिजनेस को एडवांटेज मिलेंगे। एंड कंपनी कोई यहाँ पर बैड नहीं है, कंपनी के अंदर वैल्यू ज़रूर है, सिर्फ और सिर्फ मार्जिन बीट हुए इस कंपनी के बोलकर हमें करेक्शन देखने को मिला है बोरोसिल रिन्यूएबल के अंदर। ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं देखिए कंपनी के अंदर जैसे हम कह सके कि बोरोसिल रिन्यूएबल का यहाँ पर बिजनेस ख़राब है या कंपनी के अंदर वैल्यू नहीं है। बिजनेस अच्छा है और डिमांडेड भी है। आप सभी जानते हैं कि कंपनी में कितनी वैल्यू है। मार्केट कैप के हिसाब से स्मॉल कैप की कंपनी ज़रूर है, 5035 करोड़ का इसका मार्केट कैप। और पी रेशियो देखेंगे तो इसका यहाँ पर मॉडरेट है, बहुत महंगा भी नहीं और बहुत सस्ता भी नहीं। और सबसे अच्छी बात क्या है इसका return on equity and return on capital employed, ये बहुत थिंग्स अच्छे परफॉर्म कर रहे हैं और इसी से कंपनी को यहाँ पर वेटेज बढ़ते हुए जा रहा है। और कंपनी के पास खासियत ये है कि कंपनी प्रॉफिटेबल है। यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं कि बोरोसिल रिन्यूएबल के अंदर जो शेयर होल्डिंग है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। प्रमोटर के पास अच्छा खासा स्टेक देखने को मिलता है 61%। और उसके बाद में बड़े निवेशक के तौर पर आप देखेंगे तो पब्लिक, पब्लिक के पास 32% है। एंड देन थर्ड नंबर पर आते हैं देखिए यहाँ पर एफ आई एस, उनके पाँच परसेंट के करीब का जो स्टेक हमें दिखाई देता है। और अगर हम डी I S की बात करें तो उनके पास बहुत ही कम है, डेढ़ परसेंट या एक परसेंट के करीब भी नहीं है, पूरी तरीके से zero point one zero percent stake है। यानी बड़े निवेशक के तौर पर हम देखें तो कंपनी में यहाँ पर एफ आई सी नज़र आएंगे। प्रमोटर तो प्रमोटर ही होते हैं, वो तो कंपनी के मालिक है, बट पब्लिक और सिर्फ एफ आई एस का ही ज़्यादा इंटरेस्ट इस कंपनी में दिखाई देता है। तो नज़र रखिए, अगर आप लॉन्ग टर्म के निवेशक हैं तो ज़रूर आगे बढ़ सकते हैं बोरोसिल रिन्यूएबल के अंदर। कंपनी के अंदर पोटेंशियल अच्छा है और आज ही स्टॉक ने नया अपना फ्यूचरिस्टिक लो बनाया है 380 का। और आज खरीदारी देखेंगे इस कंपनी में तो ज़बरदस्त हुई है, दो लाख यहाँ पर चालीस हज़ार क्वांटिटीज़ खरीद कर निवेशक ने रख ली बोरोसिल रिन्यूएबल के अंदर। जब इस कंपनी में तेज़ी आना स्टार्ट होती है तो सभी के लिए ये कंपनी यहाँ पर मल्टी बैगर बन जाती है कमाई वाली। बिल्कुल बहुत ज़बरदस्त तेज़ी आना स्टार्ट होती है। सिर्फ अगर इसका बिजनेस अभी यहाँ पर पटरी पर आ गया तो पैसे ही पैसे इस कंपनी में आपको देखने को मिलेंगे। Thank you so much. सिर्फ लॉन्ग टर्म का निवेश करने वाले निवेशक के लिए ही इस कंपनी में थोड़ा यहाँ पर वैल्यू है, क्योंकि शॉर्ट टर्म में और भी मार्केट हमें प्रेशराइज देखने को मिल रहा है। आप सभी ये जानकारी अंडरस्टैंडिंग कर कर ही आगे बढ़ना। Thank you.